राधे Krishna, मेरा नाम है Dr Prateek chauhan। Pigmentation के ऊपर पिछले तीन सालों में बहुत अधिक प्रश्न मुझसे पूछे गए हैं, क्योंकि मैं पिछले तीन साल से pigmentation की वीडियोस बना रहा हूँ और अपने पेशेंट को सक्सेसफुली ट्रीट कर रहा हूँ। तो उनसे जुड़े कुछ प्रश्न जो कि बहुत मुख्य हैं और जो कि हर एक पेशेंट को पता होने चाहिए जिनको pigmentation है, तो उन लोगों के लिए आ, कुछ प्रश्न हैं जो कि मैंने पिछले तीन सालों में निकाले हैं। हम्म, तो सबसे पहला प्रश्न ये है, बहुत मुख्य प्रश्न है और बहुत ही कॉमन है, क्या pigmentation ख़त्म होता है? इसका एक सीधा सा उत्तर है जी हाँ, ये बिल्कुल ख़त्म होता है, सौ प्रतिशत ख़त्म होता है। क्या pigmentation पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है? जी हाँ, ये बिल्कुल पूरी तरीके से ख़त्म हो जाता है pigmentation. तो तीसरा क्वेश्चन हमारा ये बनता है कि pigmentation फट के जाता है या फिर ये लाइट होके जाता है, यानी कि वो बीच में से क्रैक क्रैक होके जाता है कि ये लाइट होके जाता है। देखिए, ये अलग-अलग पेशेंट पर डिपेंड करता है। जिनकी स्किन मोटेड है, मोटेड मतलब कि जिनकी अपर लेयर बर्न हुई है या अपर लेयर जिनकी अधिक मात्रा में डैमेज है, उनका हमेशा pigmentation लाइट होके जाएगा। और जिनकी pigmentation यानी कि जिनको मेलाज्मा है, उनका हमेशा क्रैक होके जाएगा, फट के जाएगा। तो दोनों में ये डिफरेंस है। कई पेशेंट हमसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब हमारा तो ये क्रैक ही नहीं हो रहा, हमारा तो फट ही नहीं रहा, जबकि उनका लाइट होके ही जाना है। और जिन लोगों का फटता है वो कहते हैं हमारा लाइट ही नहीं होता, तो उनका फट के जाना है वो, ठीक है, वो <coughs> दोनों तरीके से जाता है। ये डिपेंड करता है आपके pigmentation किस टाइप का pigmentation है आपको, क्या वो वो pigmentation है जो कि आपको डैमेज होने की वजह से हो रखा है, या फिर आपकी स्किन एक्टिव नहीं होने की वजह से हो रखा है, या फिर वो आपके हार्मोन्स के इम्बेलेंस हो रखा है। ये डिपेंड करता है वो किस टाइप का pigmentation है, या वो मेलाज्मा है, या फिर वो मोटेड स्किन है, या फिर वो लीवर स्पॉट है, ये डिपेंड करता है। अगला क्वेश्चन ये है, क्या pigmentation दोबारा लौट के तो नहीं आता? जी हाँ, ये बिल्कुल लौट कर नहीं आता दोबारा, अगर इसको सही से ठीक किया जाए तो। देखिए, pigmentation को ठीक करने के दो तरीके होते हैं। या तो हम इसको ऊपर ऊपर से ठीक कर दें, यानी कि केवल जो काले काले निशान हैं केवल हम उन पर फोकस करें कि आपके काले निशान को ठीक करना है किसी भी तरीके से, जैसे कि लेज़र में होता है, पीलिंग में होता है, या फिर जो कोई क्रीम आपको लगाने के लिए दी जाती है। आजकल तो मार्केट में और Instagram पे, यूट्यूब पर हर जगह क्रीम क्रीम भरी पड़ी है कि आप ये लगाइए इससे ठीक हो जाएगा। एक तरीका तो वो है जो कि टेम्प्रेरी होता है, क्योंकि आप उसके कारण को ठीक नहीं कर रहे हैं कि pigmentation किस वजह से आपके हो रहा है। मान लीजिए आपके शरीर के अंदर पित्त इम्बैलेंस है, जो कि होता ही अधिकतर सभी लोगों के अंदर, लीवर ठीक से फंक्शन नहीं कर रहा है, लीवर अगर ठीक से फंक्शन भी कर रहा है तो आपकी स्किन तक न्यूट्रिशन नहीं पहुंच रहा है, आपका पित्त इम्बैलेंस है जो प्रकृति होती है, फिर आप उसको ऊपर से लगा कैसे ठीक कर लेंगे, आप मुझे बताइए। यानी कि हुआ तो ये कि आपने कोई पेड़ है, कोई पेड़ लगाया और आप उसको निकालना है, आपको काटना है, उसको ख़त्म करना है, तो आप केवल उसको ऊपर ऊपर से काटे जा रहे हो, जड़ तो उसके निकाल ही नहीं रहे हो।
ठीक है, तो इसी तरीके से pigmentation दोबारा लौट के तब नहीं आता जब उसके रूट कॉज को ठीक किया जाए, यानी कि वो किस वजह से आपको हो रखा है। फॉर एग्जांपल pigmentation होने की कोई एक वजह नहीं होती। अगला क्वेश्चन ये भी है कि किस कारण से pigmentation होता है। तो pigmentation होने की कोई एक वजह नहीं होती, pigmentation होने की अनेक वजह होती हैं। सबसे मुख्य वजह तो ये होती है आपकी कि सबसे पहले आपका पित्त इम्बैलेंस होता है शरीर के अंदर। अगर आप अपना पूरा फोकस करें पित्त को बैलेंस करने में तो तीन से छः महीने या एक साल तो पित्त को बैलेंस करने में ही लग जाता है आपको, क्योंकि बहुत लंबे समय से आपका पित्त इम्बैलेंस हुआ चला आ रहा है और अब जाके उसने अपने लक्षण दिखाने शुरू किए हैं कि आपकी स्किन पर आपके प्रभाव आना शुरू हो गया। बहुत लंबे समय से था वो, इसलिए अभी आपको स्किन पर प्रभाव दिख रहा है। अब पित्त को बैलेंस करना एक महीना, दो महीना, तीन महीने का काम तो है नहीं। हाँ, अगर किसी का बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ नहीं है तो उनका दो तीन महीने में बैलेंस हो जाता है। जिनका बहुत ही अधिक मात्रा में बिगड़ा हुआ है उनको साथ में माइग्रेन भी होगा, उनको साथ में गर्मी भी निकलेगी शरीर से, उनको गुस्सा भी बहुत जल्दी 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 आएगा, हो सकता है कि उनका पेट भी ख़राब हो, हो सकता है कि जब वो धूप में जाए तो उनका चेहरा काला पड़ जाता हो। तो ये सभी चीज़ें पित्त के इम्बैलेंस होने की निशानी होती है जो कि अधिकतर pigmentation वाले पेशेंट के अंदर होती है। तो आप मुझे बताइए कि चेहरे पर कुछ भी लगा के आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं? अगर जो इस चीज़ का दावा करते हैं कि ये जो क्रीम है ये हमारे कि आपके pigmentation को ठीक कर देगी पूरी तरीके से, तो मैं कहता हूँ कि वो चीज़ गलत है। जो अंदर से है अंदर से ही जाएगा। और इतना समझदार तो यार आप भी हो कि जब कोई चीज़ अंदर से है तो अंदर से ही तो जानी चाहिए, वो बाहर से कैसे चली जाएगी वो, है ना? सिंपल सी चीज़ है। तो अगर उसको ठीक किया जाए उस तरीके से जिस तरीके से वो आ रहा है, जो शरीर के अंदर कारण है, जो पैदा कर रहा है कारण उसको, अगर उस तरीके से उसको ठीक किया जाए तो फिर वो ठीक होता ही है। और दूसरी बात, आपके पित्त बढ़ने की वजह से आपकी स्किन सेंसिटिव हो जाती है, जिसकी वजह से कोई भी क्रीम आपके ऊपर काम नहीं करता। इवन चाहे वो हल्के से हल्का क्रीम आप क्यों न लगाएं, वो ही आपको नुकसान करने लगता है। मैंने अपने जो हम तीन साल से पेशेंट का ट्रीटमेंट कर रहे हैं, मैंने हल्की हल्की क्रीम भी अपने पेशेंट्स को देके देखे हैं कि हो सकता है कि इसकी वजह से उनकी स्किन रिपेयर हो, कि वो क्रीम pigmentation को लाइट करने के लिए नहीं थे, वो उनकी अपर लेयर को हील करने के लिए थे, उनको रिपेयर करने के लिए थे। अब क्रीम सौ में से केवल दस पेशेंट दस पेशेंट को शूट किए, वो भी इतने अच्छी कंपनी के और बहुत ही नॉर्मल। तो जो सिंपल स्किन वाले क्रीम्स लगा सकते हैं, लेकिन जिनको pigmentation है, जिनका ऑलरेडी पित्त भड़का हुआ है, जिनको स्किन सेंसिटिव रहती है, वो नहीं लगा सकते हैं इसको। मेरा फिर से कहना है कि अगर प्रॉब्लम आपको हार्मोन्स की है तो उसको ठीक किया जाए, आपको प्रॉब्लम पित्त की है तो उसको ठीक किया जाए, ये तब जाता है।
कितना टाइम लगेगा इसको जाने में? देखिए, अभी इसका आंसर आपको मेरे पिछले वाले आंसर में मिल गया है, क्योंकि हमें आपके शरीर की प्रकृति को बैलेंस करना है। प्रकृति हमें नहीं पता है कि कितने समय से और कितनी बुरी तरह से आपकी बिगड़ी हुई है। मैंने ये चीज़ भी देखी है कि हमारे पेशेंट को छः महीने बाद, आठ महीने बाद जाके फ़र्क लगने शुरू हुए हैं, और जब उनको फ़र्क लगा है तो उस तरीके से लगा है कि वो कभी लौट के नहीं आया, वो कभी दोबारा हुआ नहीं। और फ़र्क जो लगा वो इस तरीके से हुआ है कि जैसे उनका चेहरा पहले था उससे भी ज़्यादा खूबसूरत उनका चेहरा हो गया, क्योंकि हम जो मेडिसिन देते हैं इसमें स्किन को निखारने के लिए भी तो देते हैं। तो जब अंदर से स्किन ठीक होकर आ रही है, पहले स्किन पसीना नहीं आता था, पसीना आना शुरू हो गया, मतलब स्किन के जो फंक्शन नॉर्मल हो गए हैं, फिर तो चला ही जाएगा। अब इसी में अब मान लीजिए आपकी स्किन के फंक्शन नॉर्मल तो है नहीं, ऊपर से आप क्रीम पर क्रीम लगाए जा रहे हैं, ये कैसे जाएगा ज़रा मुझे बताइए। अगर ये चला भी गया तो ये लौट के आएगा, और अगर ये चला भी गया तो स्किन को बुरी तरीके से डैमेज करके जाएगा आपकी। और पहली बात तो जाएगा नहीं, ये दोबारा लौट के आने आना है और, और बुरी कंडीशन में आना है और बुरी तरह से स्किन को डैमेज करके ये आना है दोबारा से, ठीक है। तो कोई भी टेम्प्रेरी सॉल्यूशन करने से बचें। हमारे पास में कई पेशेंट ऐसे मुझे बोलते हैं कि हमारे रिलेशन में शादी है कि आप हमें कुछ बता दीजिए इसको करने के लिए। अगर बहुत ही अधिक मजबूरी होती है, बहुत अधिक, तो ही हम उनको बताते हैं, लेकिन ये वार्निंग दे के बताते हैं कि ये आपकी स्किन को ख़राब करेगा, तो जितनी जल्दी हो सके उसको छोड़ दीजिए आप। <coughs> ठीक है। देखिए, टाइम कितना लगेगा ये कह पाना मुश्किल है, क्योंकि पेशेंट के अंदर अलग-अलग तरीके से रोग होते हैं, अलग-अलग तरीके से रोग बटे हुए उनके शरीर के अंदर होते हैं। अब हो सकता है कि शरीर के अंदर किसी के पित्त बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ हो, पित्त को बैलेंस करने में ही छः महीने साल भर लग जाते हैं। यानी कि अगर उनका पित्त बिगड़ा हुआ है तो ऑलरेडी उन पेशेंट को इतना समय लग जाने वाला है पूरी तरीके से ठीक होने में। ये मैं आपको डरा नहीं, डरा नहीं रहा हूँ, ये मैं केवल आपको फैक्ट बता रहा हूँ कि इतना समय उनको लग जाना है। और pigmentation को क्यों कहते हैं कि pigmentation ठीक नहीं होती? pigmentation इसीलिए ठीक नहीं होती क्योंकि आप केवल काले निशान के चक्कर में पड़े रहते हो। ये जो काला निशान हो गया इसको चले जाना चाहिए, लेकिन इसके होने की वजह के पीछे आप नहीं पड़ते हैं कि इसकी जो होने की वजह है हमारी ये ठीक हो जाए। केवल आप पड़े हुए हैं काले निशान के चक्कर में कि बस ये चला जाए, इसलिए ये नहीं जाता है। इसलिए डॉक्टर मना करते हैं कि ये नहीं जाता है, लेकिन हम इसके होने की वजह को पकड़ते हैं जिसकी वजह से ये जाता है, इसके कारण को पकड़ते हैं जिसकी वजह से ये जाता है, ठीक है। अभी पित्त इम्बैलेंस है, हार्मोन्स इम्बैलेंस है, या फिर शरीर के अंदर और भी अन्य रोग हैं जिसकी वजह से नहीं जाता है, आपकी जो स्किन डैमेज हो चुकी है उसको भी रिपेयर करना है, तो समय तो इसमें लगता ही है। कई बार पेशेंट एक या दो या तीन महीने में ही उम्मीद छोड़ देते हैं कि नहीं ये नहीं जाएगा। हमने ये भी देखा है कि पेशेंट को छः महीने बाद, आठ महीने बाद जाके फ़र्क लगे हैं और इतने ब्यूटीफुल तरीके से फ़र्क लगा है कि आ, कल की उनकी, कल अगर एक साल पहले देखा तो उनकी स्किन पूरी तरीके से पूरी काली थी, है ना, जितना ये काला है मेरा उतनी काली थी, और आज देखे तो उनकी स्किन बिल्कुल क्लीन है, ठीक है। तो ये वजह है।
<coughs> अब अगला क्वेश्चन ये है कि pigmentation होने का कारण क्या है। pigmentation होने के कारण मैंने बीच बीच में यहाँ पर बता दिए हैं। तो सबसे मुख्य क्वेश्चन ये है कि pigmentation क्या जाता है पूरी तरीके से? जी हाँ, ये बिल्कुल जाता है और ये दोबारा लौट के नहीं आता अगर इसको सही तरीके से ट्रीट किया जाए तो। ठीक है, तो आज की वीडियो में केवल इतना ही। मैं अपने और इस तरह की जानकारी लेके, अपने पेशेंट्स के रिव्यूज़ लेके, उनको पेशेंट किस तरह से क्यों जल्दी ठीक हुए और आपको क्या करना चाहिए pigmentation के लिए जल्दी से जल्दी जल्दी ठीक करने के लिए इसको, वो मैं सभी चीज़ें आप लोगों के साथ में शेयर करूँगा। तो आवश्यक है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के नीचे अपने कमेंट आप ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं आपके प्रश्न अब ज़रूर लूँगा, क्योंकि अब 2023 में हम इसको और अच्छे से और बेस्ट तरीके से करते हैं। नया साल आने वाला है तो ठान लीजिए कि जिन लोगों की pigmentation 2022 में नहीं गई है, 2023 में pigmentation को ख़त्म करना है नई तरीके से, नई सोच के साथ में। ठीक है, मैं प्रार्थना करूंगा कि आप सभी लोग स्वस्थ रहें, आने वाला साल आपके लिए बहुत खुशियां लेके आए, आपके चारों तरफ खुशियां ही खुशियां हों। परमात्मा सभी का भला करे।